महाशिवरात्रि के लिए पलामू के पांकी इलाके में मस्जिद के बाहर तोरणद्वार बनाने को लेकर हुए विवाद में हिंसा में कल 6 लोग जख्मी हो गए थे। AIMIM के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने पलामू हिंसा के लिए सीधे सीधे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को जिम्मेदार बताया है। aaj tak से एक्सक्लूसिव बातचीत में ओवैसी ने कहा कि झारखंड की सोरेन सरकार को भी इस हिंसा के लिए कसूरवार ठहराया गया। ओवैसी ने कहा कि हिंसा रोकने में झारखंड सरकार नाकाम रही है, ये सोची समझी साजिश है।
झारखंड में पांकी में जामा मस्जिद के सामने कभी भी शिवरात्रि के दौरान में वहां पर गेट नहीं लगाई गई थी और मुकामी लोकल पुलिस स्टेशन में बैठकर ये बात कह दी गई, तय हो गया कि जामा मस्जिद के सामने द्वार या गेट नहीं लगाएगी। अचानक फिर आप stone pelting करते हैं मस्जिद के ऊपर, दो घर को जला देते हैं, टू व्हीलर को जलाते हैं और फोर व्हीलर को जलाते हैं। ये तो संघ परिवार की बहुत बड़ी साजिश थी, वो कामयाब हो गए और वहां की सरकार नाकाम हो गई। उनको तो चाहिए था कि आपकी ये सब चीजें हो रही हैं, तो सरासर इसकी पूरी जिम्मेदारी वहां की लोकल रूलिंग पार्टी के ऊपर आती है, जेएमएम के ऊपर, जो नाकाम साबित हुई है, रोकने में नाकाम। इससे पहले फायरिंग हुई आपके रांची में, वहां पर लोग मर गए और यहां पर आपको मालूम कि ये चीजें हो रही हैं तो आपको रोकना चाहिए था उसको। ये नाकामी है उनकी सरासर। ये
सर, ये अभी भी violence चालू ही है और कई 12 लोग के ऊपर इसमें बहुत इंजर्ड है और पुलिस का भी एक्शन इसमें बिल्कुल अभी तक हुआ नहीं है, पूरी तरह से जांच भी अभी किया नहीं है। किस तरह का गवर्नेंस के बारे में आप बात करें?
नहीं, हम तो ये अपील करेंगे कि ये इस violence को इमीडिएटली सरकार को रोकना चाहिए। इस violence के ऊपर जो भी ये पूरा कॉन्स्पिरेसी के साथ तैयारी के साथ किया है उनको पकड़ना चाहिए। और ये नाकामी है सरकार की और कामयाबी है उन दंगाइयों की। ये तो संघ परिवार का पूरा कॉन्स्पिरेसी है जो कामयाब हो गए उसमें।